इसलिए दोस्तों सभी पार्टों को ज़रूर देखें। तो दोस्तों आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन दोस्तों
तो यह मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और दोस्तों यह क्वेश्चन श्रृंखला से रिलेटेड क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और दोस्तों ऐसे क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है दी गई श्रृंखला में अगला संख्या ज्ञात करें। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो यहाँ पे एक सीरीज दिया हुआ है, दो दिया है और एक से दो दिया है, फिर दो दिया है, चार दिया है, आठ दिया है, बत्तीस दिया हुआ है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है। इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर चारों विकल्पों में से कौन सा संख्या भरा जाएगा? तो दोस्तों देखेंगे किस प्रकार से भरा जाएगा। तो देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर देखेंगे एक से दो हुआ है और दो से दो हुआ है और चार हुआ है और आठ हुआ है और बत्तीस हुआ है। तो किस प्रकार से हुआ होगा? कुछ स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि एक में एक ऐड कर दिया जाए तो कितना हो जाएगा, दो हो जा रहा है। और दो में अगर दो दो और जीरो ऐड किया जाए तो यहाँ पर दो हो जाएगा। उसी प्रकार से दो में दो ऐड कर दिया जाए तो यहाँ पर चार हो जा रहा है और चार में चार ऐड कर दिया जाए तो क्या हो रहा है, यहाँ पर आठ हो रहा है। और उसी प्रकार से आठ में क्या जोड़ें कि बत्तीस हो जाएगा, चौबीस जोड़ दिया जाए तो क्या हो जाएगा, बत्तीस हो जा रहा है। तो देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर एक हुआ, जीरो हुआ, दो हुआ, चार हुआ और बत्तीस हुआ। कोई सीक्वेंस और कोई लॉजिक लग रहा है? तो नहीं दोस्तों, इस प्रकार से नहीं हो पाएगा, इसको दूसरे तरीका से सोच करके सॉल्व करना होगा। तो इसमें देखा जाए तो दोस्तों यह किस प्रकार से सॉल्व होगा। और देखा जाए तो दोस्तों एक और दो का गुणा किया जाए, एक और दो का गुणा कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर दो दिया हुआ भी है और दो और चार का अगर गुणा किया जाए तो क्या होगा, दो और चार का गुणा होगा तो आठ होगा। और यहाँ पर देखा जाए तो आठ दिया हुआ भी है। उसी प्रकार से जिस प्रकार से एक और दो का गुणा हुआ है और दो चार का गुणा हो रहा है तो आठ आ रहा है, उसी प्रकार से आठ और बत्तीस का गुणा किया जाए तो क्या होगा, देखा जाए दोस्तों आठ का गुणा बत्तीस में कर देंगे तो क्या होगा, आठ दूना के सोलह, सोलह का छः हो जाएगा, आठ तिरी का चौबीस, चौबीस एक पच्चीस हो जाएगा, यहाँ पर पच्चीस हो गया, दो सौ छप्पन आ रहा है। देखा जाए तो दो सौ छप्पन किस ऑप्शन में मौजूद है, देखा जाए तो ऑप्शन नंबर डी में है दोस्तों, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर एक और दो का गुणा करेंगे तो क्या होगा, दो आ जाएगा, यहाँ पर दो है। उसी प्रकार से दो और चार का गुणा करेंगे तो दो चौका आठ हो जाएगा, यहाँ पर आठ हुआ है। उसी प्रकार से आठ का बत्तीस में गुणा कर देंगे, दो सौ छप्पन आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों सही हो जाएगा। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस प्रकार के क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आएगा तो आप बहुत ही शानदार तरीके से सॉल्व कर लेंगे।
मैं एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, अगर आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आए होंगे तो आप लोग वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट ज़रूर दिखाना। तो दोस्तों बिना समय व्यर्थ किए हुए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर दूसरा भी दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दूसरा को ध्यान से पढ़ेंगे, क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर दूसरा को दोस्तों देखा जाए तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, उस विकल्प का चयन करें जिसमें दी गई संख्याओं के बीच वही संबंध है जो दिए गए समूह की संख्याओं के बीच है। कहने का मतलब है दोस्तों कि जिस प्रकार से चार और सत्रह तैंतीस का संबंध है, इसी प्रकार का संबंध इन चारों विकल्पों में से किस में है। तो दोस्तों सबसे पहले देखेंगे किस प्रकार से चार और सत्रह तैंतीस का संबंध है। तो देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर चार और तैंतीस में अगर देखा जाए तो चार का स्क्वायर करेंगे और चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह हो जा रहा है। सोलह में प्लस सत्रह ऐड कर देंगे तो कितना हो जा रहा है, सात और छः तेरह को तीन हो गया, दो और एक और एक दो हो जाएगा, दो एक तीन, तैंतीस यहाँ पर हो जा रहा है, यहाँ पर तैंतीस दिया हुआ भी है। तो दोस्तों इसी प्रकार का संबंध देखेंगे किस ऑप्शन में दिया हुआ है। तो सबसे पहले देखेंगे ऑप्शन नंबर ए में। तो ऑप्शन नंबर ए में क्या दिया हुआ है, पाँच दिया हुआ है और दस दिया हुआ है और क्या दिया हुआ है, पचपन दिया हुआ है। तो पाँच का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जा रहा है। उसमें प्लस दस ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस में दस ऐड करेंगे तो पैंतीस हो जा रहा है। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, पचपन दिया हुआ है। तो इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर ए नहीं सही हो पाएगा। और अब दूसरा देखेंगे, दूसरा लगा करके कौन सा सही होता है। ऑप्शन नंबर बी को चेक करेंगे। ऑप्शन नंबर बी में क्या दिया हुआ है, बारह दिया हुआ है और पंद्रह दिया हुआ है और कितना दिया है, दो सौ चौवालीस दिया हुआ है। तो बारह का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, एक सौ चौवालीस हो जाएगा। यहाँ पे एक सौ चौवालीस हो गया और इसमें प्लस पंद्रह ऐड कर देंगे तो कितना हो जा रहा है, पाँच और चार कितना हो जाएगा, नौ हो जा रहा है। और चार एक पाँच हो गया और एक हो गया, एक सौ कितना हो रहा है, उनसठ हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या दिया हुआ है, दो सौ चौवालीस दिया हुआ है। तो दोस्तों देखा जाए तो ऑप्शन नंबर बी भी गलत हो गया और ए भी गलत है। ऑप्शन नंबर सी को रख करके चेक करेंगे। ऑप्शन नंबर सी को देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर क्या दिया हुआ है, छः दिया हुआ है और पंद्रह दिया हुआ है, उसके बाद इकहत्तर दिया है। तो छः का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, छः का स्क्वायर किया जाए तो छत्तीस हो जा रहा है, प्लस पंद्रह ऐड कर देंगे तो क्या होगा, छत्तीस पंद्रह। देखा जाए तो यहाँ पाँच और छः को जोड़ा जाए तो क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जा रहा है, ग्यारह को एक हो गया। और आगे देखा जाए तो तीन और एक क्या हो जाएगा, चार हो गया, चार तीन सात।
सॉरी दोस्तों, यहाँ पर चार चार, तीन और एक चार हो जाएगा और एक हासिल हुआ तो क्या होगा, चार एक पाँच हो जाएगा। यहाँ पर कितना इक्यावन हो जा रहा है और यहाँ पर क्या दिया हुआ है, इकहत्तर दिया हुआ है। इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो जाएगा। अब ऑप्शन नंबर डी को चेक किया जाए तो ऑप्शन नंबर डी को चेक करेंगे तो दोस्तों अगर दस का स्क्वायर किया जाए तो क्या होगा, सौ हो जाएगा। और यहाँ पर सौ हो गया और प्लस चौदह ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस चौदह ऐड हो जाएगा तो एक सौ चौदह हो जा रहा है। और यहाँ पर देखा जाए तो एक सौ चौदह दिया हुआ भी है। तो दोस्तों यह जिस प्रकार से है उस प्रकार से ऑप्शन नंबर डी लागू हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों सही हो जाएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन को दोस्तों ऐसे ही ऑप्शन को रख करके चेक करके सॉल्व किए जाते हैं। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर तीसरा भी दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तीसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा को ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर तीसरा कह रहा है एक निश्चित कोड भाषा में, एक निश्चित कोड भाषा में हेल्थ एच ए एल टी को एक सौ चौंसठ के रूप में कोडित किया जाता है और मोप एम ओ पी को 132 के रूप में कोडित किया जाता है, तो गोबलेट को उसी भाषा में कैसे कोडित किया जाएगा। दोस्तों यह कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन को दोस्तों किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, यहाँ पर दोस्तों देखेंगे health H A L T health को किस प्रकार से देखा जाए तो दोस्तों एक सौ चौंसठ लिखा हुआ है। जब कभी भी दोस्तों अक्षरों का नंबरिंग पूछा जाए तो दोस्तों सबसे पहले अक्षरों का नंबरिंग करके तभी क्वेश्चन को सॉल्व किए जाएंगे। तो दोस्तों देखा जाए तो एच कितने नंबर पर आ जाएगा, आठ नंबर पर आ गया, और ए कितने नंबर पर, एक नंबर पर, एल बारह नंबर पर होगा और टी कितने नंबर पर हो जाएगा, ट्वेंटी, बीस नंबर पर हो जाएगा। तो दोस्तों इसको अगर ऐड कर दिया जाए आठ और एक और इस बारह और एक को और बारह और बीस को ऐड कर दिया जाए तो कितना हो जा रहा है, यहाँ पर दोस्तों देखेंगे तो बारह है और आठ है, बारह और आठ कितना हो गया, बीस हो गया, और बीस एक ये हो गया तो चालीस हो गया और एक ये है तो चालीस एक इकतालीस हो जा रहा है। इकतालीस को क्या करें कि एक सौ चौंसठ हो जाए। इकतालीस में अगर चार का गुणा कर दिया जाए दोस्तों तो चार का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार एक कम चार हो गया और चार चौका सोलह हो गया, यहाँ पर सोलह हो गया, एक सौ चौंसठ आ जा रहा है। तो दोस्तों और दोस्तों यहाँ पर देखेंगे मोप, मोप को 132 इसी प्रकार से लिखा हुआ है या नहीं, तो यहाँ पर लिख ले रहे हैं मोप एम ओ पी, मोप को क्या लिखा हुआ है, 132 लिखा हुआ है। तो दोस्तों एम कितने नंबर पर आता है, तेरह नंबर पर, और ओ पंद्रह नंबर पर, पी कितने नंबर पर आता है, सोलह नंबर पर। इन सभी को ऐड करके देखा जाए तो क्या होगा, यहाँ पर छः और पाँच, छः पाँच ग्यारह और तीन कितना हो गया? चौदह, चौदह को चार हो गया और एक दो तीन, तीन एक चार हो गया, चौवालीस यहाँ पर आ जा रहा है। तो उसी प्रकार से चौवालीस को क्या करें कि एक सौ बत्तीस हो जाए। चौवालीस में अगर तीन का गुणा कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा? तीन का गुणा करेंगे तो चार तिहाई बारह, बारह को क्या हो गया? दो हो गया, चार तिहाई बारह और एक क्या हो गया? तेरह, यहाँ पर तेरह हो गया, एक सौ बत्तीस हो गया और यहाँ पर भी एक सौ बत्तीस दिया हुआ है। तो इसमें दोस्तों क्या लॉजिक लग रहा है? इसमें देखा जाए तो एक और दो तीन अक्षर दिया हुआ है तो इसको इसमें तीन से गुणा किया हुआ है और इसमें एक दो तीन चार अक्षर दिया हुआ है तो इसमें कितना से चार से गुणा किया हुआ है। यहाँ पर देखेंगे तो चार से गुणा हुआ है। तो उसी प्रकार से गोबलेट को लिखा जाएगा। और इसका नंबरिंग करके देखा जाए तो जी कितने नंबर पाता है? सात नंबर पाता है। ओ कितने नंबर पाता है? पंद्रह नंबर पाता है। और बी कितने नंबर पाता है? दो नंबर पाता है। बी कितने नंबर पाता है? दो नंबर पर। यल कितने नंबर पाएगा? यल बारह नंबर पर आ जाएगा। और ई को देखा जाए तो कितने नंबर पाएगा? पाँच नंबर पर आ जाएगा। और टी कितने नंबर पर आता है? ट्वेंटी, टी बीस नंबर पर हो जाएगा। तो दोस्तों उसी प्रकार से अगर देखा जाए तो सात और पंद्रह क्या हो जाएगा? बाईस हो जाएगा। बाईस और दो चौबीस हो गया और चौबीस में बारह ऐड कर दिया जाए तो छत्तीस हो जाएगा और छत्तीस में पाँच ऐड करेंगे तो इकतालीस हो गया और इकतालीस में बीस जोड़ दिया जाए तो क्या हो जाएगा? इकसठ हो जाएगा। साठ एक इकसठ हो गया। तो इसमें भी देखेंगे एक अक्षर दिया हुआ है और दो हो गया, तीन है, चार है, पाँच है, छः अक्षर दिया हुआ है। तो दोस्तों इसमें कितना से गुणा करेंगे? छः से गुणा कर देंगे। छः से गुणा करके देखेंगे तो छः का गुणा एक एक में होगा तो छः एक कम छः हो गया और छः छः के छत्तीस हो गया, तीन सौ छाछठ। कितना आ गया दोस्तों? तीन सौ छाछठ। तीन सौ छाछठ देखेंगे किस ऑप्शन में दिया हुआ है। देखा जाए तो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आए तो आप लोग इसी प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों हमें आशा है कि आप लोग क्वेश्चन को बहुत ही शानदार तरीके से समझ गए होंगे और अगर इस प्रकार के क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आएगा तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से सॉल्व कर लेंगे बिना समय व्यर्थ किए हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा। क्वेश्चन नंबर चौथा भी दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चौथा को देखेंगे, क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात करें। देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर लुप्त संख्या दिया हुआ है, यहाँ पर कौन सा संख्या भरा जाएगा। दोस्तों यह क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए लॉजिक क्या, अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा नंबरिंग यहाँ पर पच्चीस दिया हुआ है। बाएं से अगर बाएं से दाएं की तरफ जाएंगे तो पच्चीस हो गया और इसमें भी बाएं से दाएं की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर पच्चीस हो गया सबसे बड़ा नंबरिंग। तो इसमें किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, इसका मतलब इसी तरफ से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। तो दोस्तों देखा जाए तो किस प्रकार से बारह और तेरह को क्या करें कि यहाँ पर पच्चीस हो जाए।
तो दोस्तों कुछ स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि तेरह में से तेरह को माइनस यहाँ पर आठ दिया हुआ था, इसमें आठ को घटा दिया जाए तो क्या हो जाएगा, तेरह में से आठ घटेगा तो पाँच बचेगा। पाँच का अगर स्क्वायर कर दिया जाए तो पच्चीस हो जा रहा है, पच्चीस हो गया और यहाँ पर पच्चीस दिया हुआ भी है। उसी प्रकार से बारह और सत्रह को देखेंगे हो जा रहा है यहाँ पर पच्चीस या नहीं, तो बारह को माइनस सात कर, बारह में से माइनस सात कर दिया जाए तो क्या बचेगा, पाँच बच रहा है और पाँच का स्क्वायर कर दिया जाए तो पच्चीस हो जाएगा। यहाँ पर पच्चीस दिया हुआ भी है, तो इसका मतलब इसी प्रकार से पंद्रह में से माइनस को नौ कर दिया जाए तो क्या बच रहा है, माइनस नौ करेंगे तो छः बचेगा और छः का स्क्वायर कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा, छः का स्क्वायर करेंगे तो छत्तीस हो जा रहा है। तो इसका मतलब इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सा संख्या भरा जाएगा, छत्तीस भरा जाएगा, तीस छः छत्तीस भरा जाएगा। तो देखा जाए तो किस ऑप्शन में दिया हुआ है, देखा जाए तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। दोस्तों यह क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन हमेशा एक दो क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं एग्जाम में। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग क्वेश्चन को समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर पाँचवें की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँचवा में दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पाँचवा को देखेंगे, देखेंगे क्या कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है यदि पाँच प्लस आठ बराबर चौदह है और नौ प्लस छः बराबर इक्कीस है और चार प्लस दस बराबर तेरह है तो सात प्लस दो बराबर कितना होगा। तो दोस्तों क्या करें, पाँच और प्लस आठ को क्या करें कि यहाँ पर चौदह और दोस्तों नौ प्लस छः को क्या करें कि यहाँ पर इक्कीस हो जाए और यहाँ पर देखा जाए तो चार प्लस दस को क्या करेंगे तेरह हो जाए। उसी प्रकार से सात प्लस दो को करके यहाँ पर इस क्वेश्चन मार्क यहाँ पर भरा जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर चौदह कैसे आएगा, पाँच प्लस आठ को क्या करेंगे यहाँ पर चौदह आ जाए। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो पाँच में अगर दो का गुणा कर दिया जाए, दो का गुणा होगा तो क्या होगा, यहाँ पर दस हो जाएगा, यहाँ पर दस हो गया और आठ में भागा दे दिया जाए, आठ में भागा दिया जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस चार हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों लिख करके सॉल्व करेंगे, यहाँ पर छोटा दिया हुआ है इसलिए समझ में नहीं आ पा रहा है, तो यहाँ पर लिख ले रहे हैं। यहाँ पर पाँच हो गया, अब प्लस क्या दिया हुआ है, आठ दिया हुआ है, बराबर चौदह दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे पाँच में अगर के दो का गुणा कर दिया जाए तो पाँच में दो का गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, दस हो गया और इसमें भागा दे दिया जाए, दो का भागा दिया जाएगा तो क्या होगा, दो का भागा देंगे तो चार हो जाएगा, दस प्लस चार को ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, चौदह हो जाएगा और यहाँ पर चौदह दिया हुआ भी है। तो उसी प्रकार से अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो नौ प्लस छः दिया हुआ है, नौ दिया है और प्लस छः दिया हुआ है, बराबर कितना, इक्कीस दिया हुआ है, तो इसको भी इक्कीस लाना होगा। तो उसी प्रकार से इसमें भी गुणा करेंगे दो का दो का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा? अट्ठारह हो जा रहा है। यहाँ पर प्लस हो जाएगा और छः में क्या करेंगे? भागा दे देंगे। भागा कितना का देंगे? दो का देंगे तो क्या आएगा? यहाँ पर तीन आ जाएगा। अट्ठारह और तीन को जोड़ दिया जाए तो यहाँ पर इक्कीस आ जा रहा है और यहाँ पर इक्कीस दिया हुआ भी है और इक्कीस आ भी गया। तो उसी प्रकार से, उसी प्रकार से अगर दोस्तों देखा जाए, इसको ये क्या दिया हुआ है? चार दिया हुआ है। चार प्लस क्या दिया हुआ है? दस दिया हुआ है, बराबर क्या दिया है? तेरह दिया हुआ है। तो इसमें भी अगर दो का गुणा कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा? चार दूना के आठ हो जा रहा है और प्लस इसमें क्या देंगे? भागा देंगे। दो का भागा दे देंगे तो क्या हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। आठ और पाँच कितना हो जाएगा? तेरह हो जाएगा। यहाँ पर तेरह दिया हुआ है। तो इसका मतलब दोस्तों इसी लॉजिक से सात प्लस दो को सॉल्व करने करके यहाँ पर कौन सा संख्या आएगा और कौन सा ऑप्शन सही होगा यही चूज करेंगे। तो दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पर सात हो गया और प्लस दो दिया हुआ है। तो सात में दो का गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा? सात दूना के चौदह हो जा रहा है और प्लस दो में भागा दो का दिया जाए, दो में भागा दो का देंगे, दो का भागा दिया जाएगा तो एक एक आ जाएगा। तो दोस्तों चौदह और प्लस एक ऐड कर दिया जाए तो क्या पंद्रह आ जा रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या भरा जाएगा? पंद्रह भरा जाएगा। तो देखेंगे किस ऑप्शन में, किसी ऑप्शन में पंद्रह दिया हुआ है। हाँ, ऑप्शन नंबर ए में पंद्रह दिया है, इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छठवां। क्वेश्चन नंबर छठवां भी दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर छठवां क्या कह रहा है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि दो पुत्र हैं। दोस्तों यहाँ पर मिस प्रिंट हो गया, यहाँ पर लिखा जाएगा टी, टी के दो पुत्र हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन हो जाएगा टी के दो पुत्र हैं जिनका नाम यन और यल है। यस अपने पिता का इकलौता पुत्र है। आर और यस टी के पोते हैं। पी यल की पत्नी है, यम यस की माता है। यन आर के किस प्रकार संबंधित है? दोस्तों यह ब्लड रिलेशन से संबंधित क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन हमेशा एक एक पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन को दोस्तों ध्यान से पढ़ेंगे और क्वेश्चन को समझेंगे तभी क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे दिया हुआ है कि टी, टी के दो पुत्र हैं जिनका नाम यन और यल है। तो यहाँ पर टी हो गया और टी के कितने पुत्र हैं दोस्तों? टी के दो पुत्र हैं जिनका नाम है यन दिया हुआ है और क्या है यल है। ये दोनों क्या है? पुत्र हैं। ये दोनों क्या हो गए? पुत्र हैं। टी के पुत्र दो हो गए यन और यल। आगे बोल रहा है यश अपने पिता का इकलौता पुत्र है। तो दोस्तों इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इसलिए दोस्तों इसको छोड़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर दिया हुआ आर और यस टी के पोते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आगे बढ़ेंगे। आगे क्या दिया हुआ है? पी एल की पत्नी है। पी कौन है? यल की पत्नी हो गई, यल की पत्नी हो गई। कौन है? पी है।
और आगे दिया हुआ है कि यम यस की माता है। तो दोस्तों यम यस की माता कैसे हो सकती है? यहाँ पर देखा जाए तो इनका भी अगर विवाह करा दिया जाए यम से, यम से विवाह हो गया और यस कौन है? यस की माता यम हो गई, यहाँ पर माता हो जाएगी यम। और दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो यम यस की माता है, यस हो गई यम की माता। और यहाँ पर भी देखेंगे, यहाँ पीछे आकर के देखेंगे, यहाँ पर जो पीछे दिया हुआ है कि यस अपने पिता का इकलौता पुत्र है, तो यहाँ पर अपने पिता का क्या हो गया, इकलौता पुत्र भी हो गया। और आगे बोल रहा है कि आर और यस टी के पोते हैं, तो यहाँ पर भी अगर करा दिया जाए ये आर कौन हो गया, पी की, पी का लड़का हो गया, तो क्या हो जाएंगे, दोनों पोते हो जाएंगे, टी के दोनों पोते हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आर और यस टी के पोते हो गए, यहाँ पर दोनों देखा जाए तो पोते हो गए और इकलौते भी हैं। और दोस्तों आगे बोल रहा है कि यन आर से किस प्रकार संबंधित है, इसका मतलब दोस्तों आर एन को क्या कहेगा, आर एन को क्या कहेगा, अपने पिताजी को भाई को क्या बोलेगा, चाचा बोलेगा, चाचा बोलेगा। ठीक है दोस्तों, तो चाचा किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए दोस्तों सही हो जाएगा। तो दोस्तों वर्तमान समय में इसी प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, जिससे कि स्टूडेंट कंफ्यूजन में हो जा रहे हैं और क्वेश्चन को सॉल्व अच्छे तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग क्वेश्चन को समझ गए होंगे। ऐसे अगर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग बहुत ही शानदार तरीके से सॉल्व कर लेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सातवां। क्वेश्चन नंबर सातवां भी बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सातवां को दोस्तों ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सातवां क्या कह रहा है, यदि प्लस का अर्थ माइनस और माइनस का अर्थ गुणा और गुणा का अर्थ भाग है और भाग का अर्थ प्लस है तो निम्नलिखित व्यंजकों का मान कितना होगा। दोस्तों यहाँ पर एक व्यंजक दिया हुआ है नौ माइनस नौ और भागे बहत्तर गुणे चार प्लस छः दिया हुआ है। तो दोस्तों किस प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे, इन सभी ऑप्शनों को रख करके कि इस चारों विकल्पों में से दिए हुए ऑप्शन मिले। तो दोस्तों कैसे सॉल्व करेंगे, तो दोस्तों किस प्रकार से सॉल्व करेंगे। यहाँ पर अगर देखा जाए तो दोस्तों माइनस का यहाँ पर माइनस दिया हुआ है और माइनस का अर्थ क्या बोल रहा है, गुणा बोल रहा है, तो यहाँ माइनस की जगह पर गुणा रखेंगे। और यहाँ पर बोला हुआ है प्लस का अर्थ माइनस है, तो यहाँ पर प्लस की जगह पर क्या होगा, सिंबल माइनस रखा जाएगा सिंबल। और यहाँ पर बोल रहा है गुणा का अर्थ भाग है, तो यहाँ पर जो गुणा दिया हुआ है इसके जगह पर भागा रख लेंगे सिंबल। और आगे दिया हुआ भागा का अर्थ प्लस है, तो भागा के सिंबल के जगह पर प्लस रख लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों एक नया समीकरण बन गया। देखा जाए तो यहाँ पर नौ गुणे नौ हो गया और प्लस बहत्तर हो गया और भागे चार हो गया और माइनस छः हो गया। तो दोस्तों एक यहाँ पर देखा जाए तो नया समीकरण बन गया। इसको सॉल्व करने के लिए बोडमास का रूल लगाया जाएगा। B O D M A S, BODMAS का रूल लगाएंगे, ब्रैकेट ऑफ डिवाइड, और यहाँ पर दिया हुआ है डिवाइड भागा हो गया, और यहाँ पर मल्टीप्लाई, यहाँ पर गुणा हो गया, ऐड जोड़ हो गया, और एस से सब्सट्रैक्शन माइनस। तो दोस्तों बोडमास का रूल लगा करके सॉल्व करेंगे। और देखा जाए तो बोडमास के रूल में यहाँ पर ब्रैकेट और ऑफ दिया नहीं हुआ है, तो यहाँ पर डिवाइड लगा करके दोस्तों सॉल्व करेंगे। डिवाइड सबसे पहले करेंगे तो यहाँ बहत चार का भागा बहत्तर में दिया जाएगा, तो चार का भागा बहत्तर में दिया जाए तो अट्ठारह चौ बहत्तर क्या आ जाएगा, अट्ठारह आ जाएगा। यहाँ पर माइनस छः हो गया और प्लस देखा जाए तो नौ हो गया और गुणे नौ हो गया। उसके बाद गुणा होगा तो नौ का गुणा नौ में होगा तो कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जा रहा है और प्लस अट्ठारह हो गया और माइनस क्या दिया हुआ है, छः दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों जोड़ेंगे, इक्यासी और अट्ठारह को जोड़ दिया जाए तो कितना हो जाएगा, नौ हो गया, एक और आठ नौ और आठ और एक नौ हो गया, निन्यानवे हो गया और माइनस छः, माइनस छः कर दिया जाए तो कितना हो जाएगा, नब्बे तीन तिरानवे आ जा रहा है। इस समीकरण को सॉल्व करने पर तिरानवे आ गया। देखा जाए तो किसी ऑप्शन में दिया हुआ है, हाँ ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठवां। क्वेश्चन नंबर आठवां भी दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन बोल रहा है दोस्तों, क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, क्वेश्चन बोल, बोल रहा है उस वेन आरेख का चयन करें जो निम्नलिखित वर्गों के बीच संबंध को सर्वोत्तम रूप से दर्शाता है। तो दोस्तों देखा जाए तो क्वेश्चन यहाँ पर जो दिया हुआ है, गायक दिया हुआ है और पुरुष दिया हुआ है और भाई दिया हुआ है, इन्हीं से कौन सा संबंध है और किस प्रकार का डायग्राम बनेगा। तो दोस्तों देखा जाए यहाँ पर तो गायक, तो दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पर गायक और पुरुष और भाई दिया हुआ है। तो इसका दोस्तों डायग्राम अगर बनाएंगे तो देखेंगे तो यहाँ पर सभी भाई क्या होते हैं, सभी भाई पुरुष होते हैं, सभी भाई क्या होते हैं, पुरुष होते हैं, भाई तो महिला होंगे नहीं, तो सभी भाई क्या होते हैं, पुरुष होते हैं। और आगे बोल रहा है यहाँ पर जो गायक दिया हुआ है तो कुछ भाई गायक भी होते हैं, सभी के तो भाई गायक होते नहीं, कुछ के भाई गायक होते हैं और कुछ पुरुष भी गायक होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो कुछ भाई क्या होंगे, गायक हो जाएंगे। तो दोस्तों डायग्राम इसी प्रकार का बनेगा कि कुछ भाई गायक हो गए। तो देखा जाए तो दोस्तों इस प्रकार का डायग्राम किस ऑप्शन में दिया हुआ है, देखा जाए तो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। दोस्तों यह क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। हमें उम्मीद है कि आप लोग गायक और पुरुष भाई का संबंध और डायग्राम किस प्रकार से बनेगा आप लोग बहुत ही शानदार तरीके से समझ गए होंगे। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नौवां। क्वेश्चन नंबर नौवां भी दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन दिया हुआ है, दिए गए शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करें। तो दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है हॉस्टली दिया हुआ है, हॉस्टल दिया हुआ है और हॉस्पिटल दिया हुआ है और हाउस होपलेस। दोस्तों होपलेस दिया हुआ है। दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। तो दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो जो एच ओ हॉप दिया हुआ है, हॉस्टली में देखा जाए तो एच ओ कॉमन है, इसमें भी एच ओ कॉमन है और इसमें भी एच ओ कॉमन है, इसमें भी एच ओ कॉमन है, इसमें भी एच ओ कॉमन है। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो एच ओ के कॉमन के बाद कौन सा है? आई यू दिया हुआ है और इसमें क्या दिया हुआ है? पी दिया हुआ है और इन सभी में यस दिया हुआ है, सभी इन तीनों में यस दिया हुआ है। तो दोस्तों देखा जाए तो सबसे पहले पी आएगा, पी कितने नंबर पर? सोलह पर हो गया और यू कितने पर हो गया? यू दोस्तों देखा जाए तो इक्कीस नंबर पर आएगा। तो सबसे पहले पी आएगा या यू आएगा या यस आएगा? तो देखा जाए तो दोस्तों सबसे पहले पी आता है तो पी कितने नंबर पर है? पाँच नंबर वाले पर है। तो ये देखा जाए तो पाँच हो गया। और आगे देखा जाए तो दोस्तों यू के पहले यस आता है, तो यस में देखा जाए तो इसमें भी यस में कॉमन है और इसमें भी कॉमन है, इसमें भी कॉमन है। यहाँ पर टी हो गया और यहाँ पर भी देखा जाए तो टी दिया हुआ है, इसमें क्या दिया हुआ है? पी दिया हुआ है। इसमें पी दिया हुआ है तो दोस्तों टी पहले आएगा या पी आएगा? तो पी देखा जाए तो सोलह नंबर पर आ रहा है और टी बीस नंबर पर आएगा। तो सबसे पहले कौन सा अक्षर आ जाएगा? पी आएगा। तो पी कितने नंबर पर है? तीन नंबर पर है। और इसमें भी देखा जाए तो टी कॉमन है और इसमें भी टी कॉमन है। तो यहाँ पर कौन सा आ जाएगा अक्षर? आई आएगा। इसमें कौन सा अक्षर आ जाएगा? ई आएगा। तो देखा जाए तो दोस्तों ई पहले आता है या आई पहले आता है? तो ई पहले आता है, ठीक, ई पाँच नंबर पर पहले आएगा और आई नौ नंबर पर आ जाएगा। तो जो पहले आएगा वो ई है, तो कितने नंबर पर है? दो नंबर पर है। और आई देखा जाए तो कितने नंबर पर है? एक नंबर पर है। और सबसे लास्ट में कौन आएगा? यू इक्कीस नंबर पर है, बड़ा नंबर में, इसलिए दोस्तों बड़ा नंबर वाला सबसे लास्ट में आएगा। तो कितने नंबर पर है? चार नंबर पर है। तो दोस्तों इसलिए चार नंबर पर यहाँ पर हो जाएगा। तो देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर क्या पाँच तीन दो एक चार किस ऑप्शन में दिया हुआ है, वही ऑप्शन सही होगा। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए में देखा जाए तो पाँच तीन एक दो चार दिया हुआ है और बी में देखा जाए तो तीन पाँच, ऑप्शन नंबर बी में तीन पाँच दो एक चार दिया हुआ है और सी में देखा जाए तो पाँच तीन दो एक चार दिया हुआ है। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी मिल रहा है, इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। यह दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, डिक्शनरी से रिलेटेड है दोस्तों। इस मीनिंग का कॉमन निकाल करके नंबरिंग करके उसको नंबर से बैठाना था। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दसवां। क्वेश्चन नंबर दसवां दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर दसवां क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर दसवां को ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन कह रहा है दी गई सीट को मोड़कर एक घन बनाया जाता है, एक घन बनाया जाता है। इस प्रकार बने घन में अक्षरों का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म विपरीत पलकों में होता है। दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। इसमें देखा जाए तो दोस्तों कैसे सॉल्व करेंगे, कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो दोस्तों सबसे पहले अगर ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आए तो क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे टी का विपरीत कौन होगा, टी का विपरीत यस हो जाएगा और क्यू का विपरीत कौन होगा, यू हो जाएगा। और देखा जाए तो पी का कौन सा विपरीत होगा, आर विपरीत हो जाएगा। दोस्तों एक एक अक्षर को छोड़ करके इसी प्रकार से विपरीत देखा जाता है। तो टी का विपरीत कौन होगा, यस हो जाएगा और क्यू का विपरीत कौन होगा, यू हो जाएगा और पी का विपरीत कौन होगा, आर होगा। इसमें दोस्तों अगर कहा जाए, देखा जाए तो टी का विपरीत यस कहा जाए या यस का विपरीत टी कहा जाए, क्यू का विपरीत यू कहा जाए या यू का विपरीत क्यू कहा जाए। और इसमें दोस्तों पी का विपरीत आर कहा जाए या आर का विपरीत पी कहा जाए। तो दोस्तों देखेंगे इस प्रकार का किस ऑप्शन में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर ए में देखा जाए तो यू टी दिया हुआ है, किसी में यू टी नहीं दिया हुआ है, यहाँ पर टी एस दिया हुआ है, इसमें पी और क्यू दिया हुआ है ऑप्शन नंबर बी में। तो देखेंगे पी क्यू किसी में दिया है नहीं, इसमें पी आर दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी में देखा जाए तो आर एस दिया हुआ है, एस आर किसी में दिया है नहीं, एस टी दिया हुआ है। और यहाँ पर देखा जाए तो क्यू और यू दिया है, तो इसमें भी क्यू और यू दिया हुआ है, तो इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। कौ-, कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर डी दोस्तों सही होगा। इस प्रकार के क्वेश्चन आए दोस्तों आपके सामने तो इसी प्रकार से विपरीत फलक निकाल करके सॉल्व किए जाते हैं। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग सभी क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरीके से समझे होंगे और अगर इस प्रकार के ऐसे क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग बहुत ही शानदार तरीके से सॉल्व कर लेंगे। तो दोस्तों आप लोगों से हमें उम्मीद है कि आप लोगों को अगर सेशन अच्छा लगा होगा तो आप लोग वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके अपना प्यार और सपोर्ट जरूर दिखाना। तो दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।